बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत ज़बरदस्त छोटी सी एक रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। ये है chicken pakora, यानी वन bite chicken pakora की रेसिपी, जो कि मैं दो तरीके से बनाऊँगी और आपके साथ रेसिपी को शेयर करूँगी। एक पाव मैंने चिकन ले लिए, बोनलेस, उन्हें धोकर छोटी क्यूब्स में काट लें। इसके अलावा ये मैंने आधी चम्मच नमक लिए, आधी चम्मच पिसी हुई सुर्ख मिर्च, काली मिर्च का पाउडर है आधा चम्मच, और इसके अलावा ज़ीरा पाउडर है आधा चम्मच। इन सब चीज़ों को हम चिकन के अंदर डाल देंगे। लहसुन अदरक बिल्कुल मैंने आधे चम्मच से भी थोड़ा सा कम ही लिया है। और इसके बाद हम इसके अंदर सॉस ऐड कर देंगे। एक चम्मच के करीब हम चिल्ली सॉस ऐड करेंगे इसके अंदर। आप अपनी मर्ज़ी से भी मसाले और सॉस कम या ज़्यादा कर सकते हैं। छोटा वाला एक चम्मच सिरका मैंने इसके अंदर शामिल किया है। और सोया सॉस भी हम एक चम्मच के करीब ही इसके अंदर ऐड करेंगे। ये ज़कवान भी मेरी हेल्प कराते हैं अफ्तारी बनाने में। तो ये इसके अंदर हम ऐड करके और इसको हम अच्छी तरह मैरिनेट करके चिकन को रख देंगे तकरीबन आधे घंटे के लिए। बहुत ज़्यादा बड़े आपने इसके क्यूब्स नहीं बनाने चिकन के, थोड़े मीडियम साइज़ के ही रखिएगा। और बस इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अगर आप चाहें तो इसके अंदर टिक्का मसाला भी ऐड कर सकते हैं। पिसी हुई सुर्ख मिर्च के बजाय आप इसके अंदर टिक्का मसाला ऐड कर दें। बस इसको हमने मैरिनेट करके एक, एक तरफ रख देंगे। दो चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर लिए और उसको दो तीन टेबल स्पून पानी डालकर घोल लिए। और इसके अलावा ये बिल्कुल आलू के बारीक स्लाइस मैंने लिए। अब क्या करेंगे, ये इसके अंदर डिप करेंगे हम। जो हमने घोल बना के रखा है कॉर्नफ्लोर का, उसके अंदर हम ये आलू के स्लाइस को डिप करेंगे। उसके ऊपर चिकन का एक पीस रखेंगे और किसी भी टूथपिक से इसको हम इस तरह बंद कर देंगे। देखें ये शेप इसकी होनी चाहिए। आलू को हम पा, पानी में पहले से भिगो देंगे ताकि थोड़े से ये क्रिस्पी हो जाएं। ज़कवान भी मेरे साथ साथ लगे रहते हैं। इस तरह तैयार करके हम सारे एक साथ रख लेंगे इसको। दूसरी रेसिपी भी हम इसी चिकन की बनाएंगे। उसके लिए जो समोसा पट्टी जो आती है उसको आप बिल्कुल बारीक बारीक काट लें कैंची की मदद से, और उसके बाद हम उसको अच्छी तरह हाथ से खोल लें सारी, ताकि वो मांडा पट्टी जो होती है वो, ताकि वो खुल जाएं, आपस में जुड़े नहीं। ये देखें ये सारी तैयार हो गई हैं हमारी। अभी हम इन्हें फ्राई करेंगे और फिर उससे अच्छी तरह हाथ से खोलने के बाद हम क्या करेंगे कि <clears throat> देखें तैयार हो गई। ये इस तरह लच्छे से बन जाएंगे। ये मांडा पट्टी के जो रोल पट्टी होती है उसके बारीक बारीक आप कैंची से काट लें और इस तरह इसको हाथ से खोल लें सारी पट्टियों को। और उसके बाद जो चिकन की मैरिनेट करके हमने रखा हुआ है और उसको हम एक एक बोटी को लेके इसके ऊपर अच्छी तरह चारों तरफ से रोल करेंगे, कोट करेंगे। और जितनी इसके ऊपर चिपकनी होगी चिपक जाएगी, बाकी ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको उसके ऊपर। और क्योंकि छोटे साइज़ की बोटियाँ हैं तो आराम से ये फ्राई करने में गल जाएंगी। फ्राई करने में आपको ये ध्यान रखना है कि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और तेज़ आंच नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल तकरीबन मीडियम आंच के ऊपर आप ऑयल को गर्म करें। ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए तो आपने ये डाल देना चिकन और उसको बिल्कुल स्लो आंच पर आपने फ्राई करना है तकरीबन दस मिनट तक, ताकि जो ये हमारी चिकन की बोटी हैं अच्छी तरह अंदर तक से ये गल जाएं। ये भी मैंने तैयार कर ली है और बस अब हम फ्राई का काम शुरू करते हैं। बस फ्राई करने में आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि ऑयल बहुत गर्म ना हो और तेज़ आंच पर आपने इसको फ्राई नहीं करनी। बस जैसे ये फ्राई होंगी हम इसको निकाल लेंगे और इसको आप केचप के साथ या इमली की चटनी के साथ सर्व करें, बहुत Tasty बनती हैं। आप यानी अगर आप पिसी हुई सुर्ख मिर्च ना डालें, सिर्फ टिक्का मसाला डाल दें तो बेहद लजीज बनेंगी। तो ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत आसान सी और यूनिक सी रेसिपी है। उसी चिकन को हमने दो मेथड से बनाया है मतलब, तो आप ज़रूर रेसिपी को ट्राई करिएगा और बताइएगा कि आपकी chicken pakora की रेसिपी कैसी बनी। तो बस आज की ये छोटी सी शेयरिंग थी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। हमारे घर वालों को तो सबको बेहद पसंद आई थी ये रेसिपी और सब ने बहुत इंजॉय की। आज मैंने थोड़ी सी बनाई थी, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम ज़्यादा बनाऊंगी, क्योंकि मैं आज फ़र्स्ट टाइम ही मैंने ये ट्राई की है और मुझे भी बहुत अच्छी लगी है। क्रिस्पी सी मतलब चिकन होती है और ये देखें पूरी तैयार हो गई है। और आलू भी जो है ना बिल्कुल क्रंची हो जाता है, ऐसा नहीं कि आलू गीला गीला रहेगा और बोटियाँ वैसी, तो अंदर तक से ये क्रिस्पी बनता है, बहुत Tasty लगता है और खाने में भी बहुत Tasty होता है। इसी तरह ये जो हमने दूसरे तरीके से बनाया ये भी बहुत Tasty बना था। तो ज़रूर ट्राई करिएगा रेसिपी को। अपनी दुआ में मुझे मेरी फैमिली को ज़रूर याद रखिएगा। इंशाल्लाह फिर नए ब्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।